नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे CTET result 2022 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 25 फरवरी 2022 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग न्यूज। तो दोस्तों देखिए, सीटेट 2021-22 की लेटेस्ट अपडेट में नॉर्मलाइजेशन पद्धति से जारी हो सकता है रिजल्ट। जान लीजिए ये जरूरी बात, पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे। एक और दोस्तों बड़ी अपडेट हम आपके सामने रखेंगे। अभी आपको बता दें, आज हमारा UPTET 2021 का रिजल्ट आने वाला था, लेकिन UPTET परिणाम स्थगित कर दिया गया। अब चुनाव के बाद आएगा रिजल्ट। तो दोस्तों ये मामला उत्तर प्रदेश का था, इसलिए इस रिजल्ट को मतलब स्थगित किया गया है। लेकिन जो हमारा सीटेट का रिजल्ट है ये 15 फरवरी 2022 तक जारी होना था, लेकिन आज दोस्तों आज हमारी तारीख 25 फरवरी हो चुकी है। तो भैया हमारा जो रिजल्ट का इंतजार है लगातार बढ़ता जा रहा है। लेकिन हम आपको बता दें, कमेंट बॉक्स में दोस्तों हमने लिंक दिया जहां से आप लोग अपना सीटेट का रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, लिंक जैसे ही एक्टिवेट होगा सबसे पहले आप लोग अपना रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे। अपडेट क्या आ रही है नॉर्मलाइजेशन को लेकर कि केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटेट 2021 को आयोजित हुए लगभग एक माह का समय बीत गया है और इसमें शामिल होने वाले अभ्यर्थी बेसब्री से इसके रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई द्वारा आयोजित की जाने वाली इस परीक्षा का रिजल्ट 15 फरवरी को ही जारी किया जाना था, लेकिन इसे अभी तक जारी नहीं किया गया। 16 दिसंबर 2021 से लेकर 21 जनवरी 2022 के बीच आयोजित की गई इस परीक्षा में लाखों की संख्या में अभ्यर्थियों ने हिस्सा लिया था। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सीबीएसई अगले कुछ दिनों में इस परीक्षा का रिजल्ट जारी कर सकती है। हालांकि बोर्ड ने इसे लेकर अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट जारी नहीं किया है, इसलिए अभ्यर्थियों को इससे संबंधित सूचनाओं के लिए आधिकारिक वेबसाइट पर नजर बनाए रखनी चाहिए। तो इसीलिए दोस्तों अपने कमेंट बॉक्स में आप लोगों के लिए लिंक दिया जहां से आप लेटेस्ट अपडेट प्राप्त कर सकते हैं। अब देखिए नॉर्मलाइजेशन को लेकर क्या अपडेट है। 16 दिसंबर 2021 से 21 जनवरी 2022 के बीच आयोजित की गई इस परीक्षा में नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था लागू की जा सकती है और अभ्यर्थियों का जो फाइनल रिजल्ट है इसी व्यवस्था के तहत जारी किया जा सकता है। दरअसल सीबीएसई ने एक नोटिस जारी करते हुए बताया था कि अलग-अलग शिफ्टों में आयोजित होने वाली इस परीक्षा में निष्पक्षता सुनिश्चित करने के लिए नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था भी अपनाई जा सकती है। बोर्ड ने कहा था कि अगर इस परीक्षा में क्वेश्चन पेपर के अलग-अलग सेटों का डिफिकल्टी लेवल अलग-अलग होता है तो इसमें नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था लागू की जा सकती है। तो सिंपल सी बात है, आपको एक बात पता है कि भैया सभी बच्चों को मतलब अपने दोस्तों के मतलब ठीक है, या दूसरे शिफ्टों का जो पेपर हुआ था वो आसान लग रहा है, सभी को अपना पेपर कठिन लग रहा है, बाकी सारा पेपर आसान लग रहा है। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, हो सकता है कि आप 100 नंबर पाए, नंबर घट के 80 हो जाए और कुछ बच्चे 80 नंबर पाए, नंबर बढ़कर 100 हो जाए। तो ये दोस्तों बिल्कुल संभव है। कुछ बच्चों का नंबर घटेगा तो कुछ बच्चों का नंबर बढ़ेगा और कुछ बच्चों का भैया जो नंबर था 100 था तो 100 ही रहेगा। ठीक है, तीन तरह के दोस्तों बच्चे देखने को मिलेंगे इस बार। एक बच्चे का नंबर सेम रहेगा, एक बच्चे का नंबर घटेगा और एक बच्चे का नंबर बढ़ेगा।
ठीक है, उसके बाद सीटेट जुलाई 2022 को लेकर अब सवाल यहाँ पर उठ रहे हैं कि जो जुलाई में पेपर होगा सीटेट का, क्या वो ऑनलाइन माध्यम से ही होगा कि ऑफलाइन होगा? तो आपको दोस्तों बताना चाहेंगे भैया जो इस बार ऑनलाइन माध्यम से कितनी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इससे पहले सीटेट का जो पेपर होता था एक दिन में हो जाता था। देखिए यहाँ पर ऑनलाइन पेपर होने से बच्चों का नुकसान ही हुआ है। अगर ऑफलाइन पेपर होता तो एक दिन में पेपर होता और पंद्रह दिन या बीस दिन के अंदर रिजल्ट आ जाता। तो दोस्तों वो ज़्यादा बेटर था, लेकिन इस बार कुछ फ़ायदा देखने को मिल नहीं रहा और नॉर्मलाइजेशन वाली दिक्कत ना आती। तो अभी जब नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा तभी दोस्तों सब कुछ क्लियर होगा कि कितने बच्चों का नंबर बढ़ गया, कितने बच्चों का नंबर घट गया। देखिए घटेगा तो दिक्कत ज़्यादा है, ठीक है, उससे दोस्तों किसी बच्चे का रिजल्ट प्रभावित हो सकता है। अब रिजल्ट में क्या है, यहाँ पर नंबर से आपको नौकरी तो मिलती नहीं है। मान लेते कि आप नब्बे नंबर बिल्कुल होता है ना कि बॉर्डर लाइन पर थे, एक नंबर जनरल में कम हो गया, एट्टी नाइन हुआ नॉर्मलाइजेशन की वजह से, तो सोचिए आपका रिजल्ट फेल हो जाएगा, नॉट क्वालिफाइड होगा, मतलब पूरी मेहनत आपकी पानी में जाएगी। तो ये दोस्तों सबसे बड़ी दिक्कत है नॉर्मलाइजेशन में। बाकी हमने CTET RESULT का जो लिंक है कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से लगातार चेक करते रहिए। सबसे पहले आप लोग अपना रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों CTET RESULT के साथ साथ UPTET RESULT की भी बड़ी अपडेट देखने को मिली है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पीएनपी के प्रस्ताव को शासन की समिति ने नहीं दी अनुमति, आचार संहिता समाप्त होने के बाद भेजा जाएगा नया प्रस्ताव। ये दोस्तों पूरी अपडेट है यूपी टेट को लेकर। तो आप देख सकते हैं दोस्तों नई नई अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब कुछ बच्चों के मन में सवाल था कि भैया सुपर टेट में कैसे नौकरी मिलेगी। देखिए दोस्तों चुनाव का समय चल रहा है उत्तर प्रदेश में, बड़े बड़े वादे किए जा रहे हैं, बड़ी बड़ी वैकेंसी के वादे हो रहे हैं कि हमारी सरकार बनेगी तो हम इतने पदों पर वैकेंसी निकालेंगे, कोई एक लाख कह रहा है, कोई दो लाख कह रहा है। तो जरा इस मामले को हम समझते हैं। और यहाँ तक दोस्तों की आई अपडेट की उत्तर प्रदेश में ग्यारह लाख लाख मतलब पद खाली हैं। तो जरा इस मामले को हम समझेंगे कि है क्या पूरा मामला। देखिए सुपर टेट कैसे नौकरी मिलती है। पहले दोस्त आपको बता दें आपका एकेडमिक अच्छा होना चाहिए उत्तर प्रदेश में अगर आप नौकरी चाहते हैं। हाई स्कूल का दस परसेंट, बारहवीं का दोस्तों दस परसेंट जोड़ा जाता है, उसके बाद ग्रेजुएशन जो आपने किया उसका दस परसेंट, उसके बाद अगर आपने डीएलएड किया है तो डीएलएड, या दोस्तों आपने बीएड किया है तो बीएड, इसका दस परसेंट। मतलब समझ लीजिए आप दस परसेंट हमारा हाई स्कूल का, दस परसेंट हमारा इंटर का, दस परसेंट ग्रेजुएशन का और दस परसेंट डीएलएड या बीएड का, सबको क्या करेंगे हम जोड़ लेंगे। कितना आ जाएगा, दस बीस तीस चालीस हो गया ना, टोटल हमारा हो गया चालीस परसेंट। तो चालीस परसेंट नंबर दोस्तों हमारे एकेडमिक से लिए जाते हैं, बाकी जो साठ परसेंट होता है ये लिया जाता है जो हमारा सुपर टेट का पेपर होता है। जैसे ही आप यूपी टेट या सी टेट का पेपर देते हैं, वैसे जब आप सुपर टेट का पेपर देंगे तो वो भी क्वेश्चन पेपर हमारा एक सौ पचास नंबर का होता है और उसकी पासिंग मार्क जरा समझ लीजिए। सुपर टेट में जो पासिंग मार्क है जनरल कैटेगरी के लिए नाइन्टी सेवन नंबर, बाकी आरक्षित वर्ग ओबीसी हो गया हमारा, एससी कैटेगरी हो गया, एसटी कैटेगरी के लिए पासिंग मार्क यहाँ पर नब्बे नंबर, ठीक है। बाकी देखिए जो सीटेट की पासिंग मार्क है, सीटेट में क्या होता है कि जनरल कैटेगरी के लिए नब्बे नंबर है, बाकी अन्य आरक्षित वर्ग ओबीसी, एससी, एसटी इन बच्चों के लिए जो पासिंग मार्क है वो 82 नंबर। तो यहाँ पर बदलाव देखने को मिलता है, इसी वजह से बच्चे कंफ्यूजन में रहते हैं, ठीक है। तो तैयारी आपकी उस हिसाब से होनी चाहिए। लेकिन आपको बता दें अगर आप लोग सुपर टेट में बिल्कुल बॉर्डर लाइन पर रहते सत्तानवे या नब्बे नंबर पर, तो नौकरी पाना आपके लिए मुश्किल होगा। हाँ, फायदा किन बच्चों को मिलेगा बॉर्डर लाइन पर होने के बावजूद? एससी और एसटी कैटेगरी, इन बच्चों की मेरिट थोड़ी सी कम जाती है, तो अगर ये बच्चे नब्बे नंबर तक भी पहुंच गए तो इन बच्चों की नौकरी लगभग कंफर्म हो जाती है। बाकी ओबीसी कैटेगरी में नब्बे नंबर पाएंगे तो भैया नौकरी नहीं मिल पाएगी, क्योंकि कंपटीशन बहुत टफ है ओबीसी और जनरल कैटेगरी के छात्रों के लिए। तो ये हो गया। बाकी देखिए सुपर टेट में कैसे साठ परसेंट निकाला जाता है। मान लेते कि आप 150 में से 100 नंबर स्कोर करते हैं सुपर टेट में, ठीक है, तो इसका 60 परसेंट मतलब 100 गुणे साठ करेंगे भागे 150, एक जीरो से एक जीरो कट गया, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, तो दस गुणे चार हो गए चालीस। ये 240 अंक की मेरिट बन गई आपकी सुपर टेट की। बाकी देखिए जो हम दस दस परसेंट की बात कर रहे थे यहाँ पर, मान लेते कि आप हाई स्कूल में सत्तर परसेंट पा गए, तो सत्तर का मतलब क्या हुआ, जितना भी आप परसेंट पाए उसको सिंपल सा है दस से भाग कर दीजिए, एक जीरो एक जीरो कट गया, यहाँ पर बचेगा आपका सात अंक का गुणांक। यहाँ पर दोस्तों सत्तर पाया, यहाँ पर मान लेते अस्सी, अस्सी परसेंट पाए थे इंटर में, इसको भी दस से भाग करेंगे। ग्रेजुएशन में मान लेते आप साठ ही परसेंट पाए, इसको भी दस से भाग करेंगे। बाकी डीएलएड या बीएड में मान लेते हैं आप अस्सी परसेंट स्कोर किए, इसको भी दस से भाग करेंगे, तो इसको दस से भाग के सात आ गया, सत्तर को अस्सी को दस से भाग करेंगे तो आठ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद साठ को दस से भाग करेंगे तो छः आ जाएगा, बाकी अस्सी को दस से भाग करेंगे आठ आ जाएगा। तो सात नंबर ये हो गया और आठ नंबर ये, आठ सात पंद्रह हो गया, पंद्रह छः इक्कीस और आठ उनतीस, ठीक है। तो ये चालीस अंक था दोस्तों, चालीस प्लस एकेडमिक हमारी मान लेते उनतीस हो गई, जरा जोड़ लेंगे तो हमारा हो जाएगा सिक्सटी नाइन। तो ये दोस्तों बन गया फाइनल आपकी मेरिट, इसी के हिसाब से आपको नौकरी दी जाती है। तो ये आपकी तैयारी होनी चाहिए। बाकी देखिए आपका जो सीटेट का रिजल्ट है कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया, उसको चेक करते रहिए। और आपको बता दें भैया जो यूपी टेट या सीटेट का रिजल्ट आता है इसमें लाखों बच्चे फेल होते हैं, हजारों की संख्या नहीं होती, यहाँ पर लाखों की तादाद होती है। तो रिजल्ट के लिए आपको ऑल द बेस्ट है। जैसे ही रिजल्ट का लिंक एक्टिवेट होगा सबसे पहले आप डाउनलोड कर पाएंगे, चेक करते रहिए, ठीक है। अभी तक ऐसी कोई अपडेट नहीं आ रही किस तारीख को रिजल्ट आएगा। रिजल्ट की अपडेट यही है कि किसी भी वक्त रिजल्ट जारी हो जाएगा और उम्मीद करेंगे कि जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तब तक आपका रिजल्ट आ चुका हो। तो चलिए चेक करिए, फिर मिलते हैं। Stay connected, have a nice day.